जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, साल 2021 समाप्ति की ओर है और साल 2022 दस्तक देने वाला है। ऐसे में आप लोगों के मन में जिज्ञासा होगी कि साल 2022 में कितने ग्रहण लगेंगे, कितने सूर्य ग्रहण लगेंगे और कितने चंद्र ग्रहण लगेंगे, कब कब लगेगा चंद्र ग्रहण और कब कब लगेगा सूर्य ग्रहण, ग्रहण लगने का सही समय क्या होगा, कौन सा ग्रहण भारत में दिखाई देगा और कौन सा ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, किस ग्रहण का सूतक मान्य होगा और किस ग्रहण का सूतक मान्य नहीं होगा। एवं साथ ही साथ हम बताएंगे कि ग्रहण का क्या प्रभाव देश और दुनिया पर पड़ने वाला है, साथ ही साथ गर्भवती महिला एवं मानव जीवन के ऊपर। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से साल 2022 में लगने वाले ग्रहण से जुड़ी संपूर्ण जानकारी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। आपको बता दें कि साल 2022 में कुल चार ग्रहण लगेंगे। इसमें से दो सूर्य ग्रहण होंगे और दो चंद्र ग्रहण। आपको बता दें कि इसमें से पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल 2022 को लगेगा। 30 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर संध्या समय में चार बज सात मिनट तक रहेगा। हालांकि यह आंशिक सूर्य ग्रहण होगा जिसे दक्षिण पश्चिम अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक और अंटार्कटिका में देखा जा सकेगा। यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा एवं ग्रहण का कोई भी प्रभाव भारत में इसका नहीं होने वाला है। बात करें साल 2022 के दूसरे सूर्य ग्रहण की, तो यह दूसरा सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर दिन मंगलवार को लगेगा। यह भी आंशिक ग्रहण होगा। हिंदू पंचांग के मुताबिक यह सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर यानी मंगलवार को संध्या समय में चार बजकर उनतीस मिनट से शुरू हो जाएगा, जो कि संध्या समय में पाँच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इसे यूरोप, दक्षिण पश्चिम एशिया, अफ्रीका और अटलांटिका में देखा जा सकेगा। इसका प्रभाव भी भारत में नहीं पड़ने वाला है। आपको बता दें कि साल 2022 का पहला चंद्र ग्रहण 16 मई को सुबह सात बजकर दो मिनट से शुरू हो जाएगा और जो कि दोपहर बारह बजकर बीस मिनट तक रहेगा। यह चंद्र ग्रहण पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। यह पहला चंद्र ग्रहण होगा जिसका असर भारत में भी देखा जा सकेगा। इसका प्रभाव दक्षिण पश्चिम यूरोप, दक्षिण पश्चिम एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक, अंटार्कटिका, हिंद महासागर में भी दिखाई देगा।
इस ग्रहण काल के दौरान सूतक काल अधिक प्रभावी होंगे। चूँकि यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए चंद्र ग्रहण एवं सूतक के नियम सारे मान्य होंगे भारतवासियों के लिए। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण के 9 घंटे पहले ही सूतक लग जाता है, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है और नियम सूतक काल से ही शुरू हो जाते हैं, मान्य होते हैं। बात करें साल 2022 के दूसरे चंद्र ग्रहण की, तो साल 2022 का जो दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण है वो 8 नवंबर को लगेगा। यह दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से लेकर संध्या समय में सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। यह भी पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। आपको बता दें, यह चंद्र ग्रहण भारत समेत हिंद महासागर, दक्षिण अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक, दक्षिण पूर्व यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और उत्तरी अमेरिका में भी दिखाई देगा। चूँकि यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल मान्य होगा और ग्रहण एवं सूतक के सारे नियम मान्य होंगे। जैसा कि मैंने बताया कि साल 2022 में चार ग्रहण लगेंगे, दो चंद्र ग्रहण और दो सूर्य ग्रहण, जिसमें से दो सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देंगे, लेकिन जो दो चंद्र ग्रहण है वो भारत में दिखाई देगा। तो चंद्र ग्रहण के समय सावधानियां बरतनी होंगी घर के सभी लोगों को, आम आदमी को भी, साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानियां बरतनी होंगी। उम्मीद करती हूं कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.